Hello everyone, welcome to Mahendras. आप सभी लोगों का बहुत स्वागत है आज के सेशन में और st 37A का डिस्कशन करने वाले हैं। तो जो भी क्वेश्चंस में आपको प्रॉब्लम हुई रहेगी वो क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन आप लोग देख सकते हैं। Speed test number 37A का डिस्कशन करने जा रहा है। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। और uh, कई अलग अलग तरीके के क्वेश्चंस थे, कुछ सिंपल क्वेश्चंस हैं, कुछ बहुत अच्छे क्वेश्चंस हैं, हर एक क्वेश्चन का डिस्कशन करेंगे। आइए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले शुरुआत यहाँ से है कि the the position of how many alphabet will remain unchanged. Each of the alphabet in the word pamperation is arranged in alphabetical order from left to right. ठीक है, ये क्वेश्चन जनरली आपके एक नंबर के लिए होते हैं और अगर इसमें आपको ज्यादा समय लग गया तो समझिए प्रॉब्लम है। तो इसकी स्पीड बना बढ़ाने के लिए आपको ऐसे ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस की प्रैक्टिस, क्योंकि देखो 30 सेकंड से ज्यादा ले लोगे तो मुश्किल है। ठीक है, तो इनको अल्फाबेटिकल ऑर्डर में लेफ्ट टू राइट अरेंज करना है। सबसे पहले कौन सा आएगा? ए आएगा, जो आए उसको टिक मार्क कर लेते हैं। दो बार ए रखा हुआ है, वापस यहाँ पे ए लिखेंगे। ए के आगे आने वाला लेटर यहाँ पे ई है, ई को हमने प्लेस किया, और कोई दूसरा ई नहीं है। एफ जी एच आई उसके बाद दिख रहा है, आई को हम यहाँ पे लगाएंगे, आई दूसरी बार कहीं नहीं है। जे के एल एम उसके बाद एम आपको देखने में आ रहा होगा, एम एस जगह पे एम को यहाँ पे प्लेस किया। एन उसके बाद एन दूसरा है नहीं, एन उसके बाद आएगा, एन के बाद एन भी दूसरी जगह नहीं है। ओ उसके बाद हम प्लेस करेंगे, ओ के बाद हमें पी को प्लेस करना है, पी दो बार दिया हुआ है तो पी यहाँ पे और यहाँ पे, ओके, टू टाइम्स आपका पी प्लेस हो गया। Then उसके बाद आर आएगा, यहाँ से आर को पिक किया और फाइनली हम टी को प्लेस कर देंगे। इस तरीके से रखना है। यदि आप देखो कि कौन-कौन से उसी स्थान पे हैं, एक तो यहाँ पे दिख रहा है, दूसरा आपको किसी और जगह पे पी ए यहाँ पे देखिए नहीं मैच कर रहा है, किसी और जगह पे सिर्फ एक ऐसा लेटर आपको मिला है जो मैच कर रहा है, यानी हमारा आंसर क्या होना चाहिए, one, option number four correct answer के रूप में होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। चलिए, क्वेश्चन है डायरेक्शन सॉरी सिलोजिज्म का स्टेटमेंट दिया हुआ फॉलोड बाय टू कंक्लूजन। आपको मैं ये भी सलाह दूंगा कि वक्त के साथ आपको ऐसे क्वेश्चंस को ओरली करने का भी प्रयास करना चाहिए। डायग्राम दिमाग में बनाइए और आंसर करने को। फिलहाल के लिए अभी हम डायग्राम बनाते हैं। No H T is E V, कोई भी एच टी ई वी नहीं है। Only few S D R R G, फिर some R G R H T, Only few S D are R G, तो एस डी की तरफ से हमें नेगेटिव बनाना है आर जी को लेकर। पहला कंक्लूजन कह रहा है all S D R H T, कोई रिलेशन इन दोनों के बीच में दिख रहा है क्या सामने से? नहीं। जो कंक्लूजन प्रत्यक्ष रूप से यानी सामने से गलत दिखे वो गलत है। डेफिनेट वाला ध्यान रहे, पॉसिबिलिटी में अलग चीज चलती है। All EB being RG is a possibility, EB यहां है, आरजी यहां पे, सारे ईबी को क्या हम आरजी के अंदर रख सकते हैं? शर्त एक ही है, ईबी एचडी को नहीं टच करना चाहिए तो नहीं करेगा, ईबी यहां पे आ सकता है। तो all EB being RG possible है। यहीं पे अगर बोलता ऑल आरजी बीइंग ईबी, तब आप बोलते आरजी का कुछ हिस्सा एचटी के साथ है और एचटी ईबी के अंदर जा नहीं पाएगा, तो पूरा आरजी ईबी के अंदर नहीं जा पाएगा। खैर यहाँ पे तो ऑल ईबी आर आरजी बोला गया, दूसरा वाला सही हो गया। राइट आंसर क्या बनेगा? ओनली सेकंड फॉलोज, यानी option number four is to be the correct answer. Next question पे आते हैं, कह रहे ऑल एस आर सी, सभी एस क्या है? सी है। ओनली फ्यू एस आर के, केवल कुछ एस के हैं, तो एस का कुछ हिस्सा के के लिए नेगेटिव और एस का कुछ हिस्सा के के लिए positive. Some K are not N, कुछ के का हिस्सा किसके लिए नेगेटिव है? एन के लिए नेगेटिव है। पहला कंक्लूजन देखो, some K are not S, कुछ के एस नहीं है, के का कुछ हिस्सा नेगेटिव किसके लिए? एस के लिए बोल रहा है। तो सम एस आर नॉट के तो समझ में आता है, के की तरफ से एस के लिए कोई नेगेटिव नहीं बताया गया, पहला गलत। सम के आर नॉट एस नहीं कह सकते। सम सी आर एन, सी का कुछ हिस्सा क्या एन के साथ जुड़ा हुआ सामने दिख रहा है? नहीं दिख रहा है, ये भी गलत है। तो नीदर फर्स्ट होगा नॉर सेकेंड, यानी नन फॉलोज। हम ऑप्शन नंबर वन को आंसर के रूप में बोलेंगे। अगले प्रश्न पे आते हैं। अगला कह रहे हैं ऑल एन आर बी। जो लोग आप इस speed test को नहीं बनाए हैं उनसे रिक्वेस्ट ये है कि आप यहीं पे सॉल्व करिए और एंजॉय करिए, हमसे पहले आंसर करने की कोशिश करिए कमेंट बॉक्स। तो कहता है ऑल एन आर बी, सारे के सारे एन क्या है? बी है। नो जी इज एन, कोई भी जी एन नहीं है, तो एन नेगेटिव किसके लिए? जी के लिए नेगेटिव है। All X R B, X को हमें बी के अंदर रखना है, बस चूंकि एक्स का रिलेशन एन के साथ कोई स्टैब्लिश नहीं है तो हमने उसको अलग बनाया है। आते हैं पहले कंक्लूजन पे, कहता है कि all X being G is a possibility. क्या सारे एक्स को हम जी के अंदर ले जा सकते हैं? कोई समस्या नहीं है। आप जी को यहां लेके चले जाओ, ऐसे बना दो जी, तो पूरा एक्स जी के अंदर आ गया और एन और जी टच भी नहीं कर रहे हैं क्योंकि एन और जी का नेगेटिव बोला गया था। तो आपने कहा बिल्कुल पॉसिबल है, ये कंक्लूजन सही होगा। All G being N is a possibility, क्या पूरे जी को एन के अंदर ले जाना संभव है? जी को पूरी तरीके से एन के अंदर, वैसे जी और एन के बीच में नेगेटिव रिलेशन है तो पॉजिटिव की पॉसिबिलिटी कतई नहीं होगी। आपने कहा नेगेटिव हो गया, यानी ऑल नो नो लिखा हुआ है तो ऑल की पॉसिबिलिटी, इवन दो सम की भी पॉसिबिलिटी नहीं होगी, तो केवल पहला सही हो गया। Option number two is to be the correct answer. Next question पे आए, चलो ध्यान से देखिए, आप खुद आंसर करने की कोशिश जरूर करिएगा, आप आपस में कॉम्पीट करिए और फिर जो आंसर मैं कर रहा हूं फिर वो आपका मैच हो रहा है कि नहीं हो रहा है वो भी चेक करिए, और फिर इससे आपको एक कॉन्फिडेंस जरूर मिलेगा। कह रहे some A A R B B, all A A R D D, सारे ए ए को हम क्या बोलेंगे, D D. All D D R E E, सारे डी डी को हमें किसके अंदर रखना है, ई ई के अंदर रखना है। पहला कहता है all A A not being D D is a possibility, सभी ए ए के डी डी के साथ नेगेटिव होने की संभावना है। All A A not being D D is a possibility, जबकि all A A R D D पहले से ही लिख रखा है, तो ये कभी संभव नहीं हो पाएगा भाई। All A A R D D लिख रखा है ना, और ये कह रहा है कि भाई पूरा ए डी के लिए नेगेटिव हो जाए, कभी संभव नहीं है। दूसरा देखो, all A A being E E is a possibility, सारे ए ए के ई ई होने की संभावना है। अब आपके आपको लग रहा होगा कि ये कंक्लूजन सही क्यों नहीं है। देखो ऑल ए ए आर ई, अभी एक समय के लिए पॉसिबिलिटी शब्द भूल जाओ इतना, ऑल ए ए आर ई मान लो लिखा हुआ है, तो क्या ये गलत है कहीं से? सारा ए ए किसके अंदर, ई के अंदर है, तो ये तो कंक्लूजन हंड्रेड परसेंट करेक्ट है। और कोई बात जो हंड्रेड परसेंट करेक्ट हो उसे संभावना नहीं कह सकते। कारण ये है कि अगर आप किसी हंड्रेड परसेंट कंक्लूजन को पॉसिबिलिटी कहते हैं, यानी आप उसको डाउटफुल सिचुएशन में लेके आ रहे हैं, तो all A A being E is a possibility, यानी आप उसको डाउटफुल कह रहे हैं, जबकि all A A E hundred percent correct है, तो क्या ये कंक्लूजन कभी सही होगा? नहीं भाई। तो neither first nor second none follows, option number one is to be the correct answer. अगले क्वेश्चन पे आते हैं। ये कहता है, ध्यान से देखिए, स्टेटमेंट तीन दिए गए, दो कंक्लूजन दिया गया है। पहला पहला स्टेटमेंट है सम के आर एम, कुछ के क्या है, एम है। सम वाई आर एम, कुछ वाई एम है। And some M R N, कुछ एम एन है। सारा का सारा पॉजिटिव रिलेशन है। पहला some N being Y is a possibility, N कहाँ है, यहाँ पे, वाई यहाँ पे। कायदे से देखें तो एन और वाई के मध्य में कुछ भी जानकारी हमारे पास नहीं है, और जब किसी दो के मध्य में कुछ भी ना बताया गया हो तो संभावना कुछ भी व्यक्त कर लीजिए, सही मान ली जाएगी। भाई दो लोग मार्केट में जा रहे थे, आप उनके रिलेशन के बारे में नहीं जानते, कोई बोल दिया क्या है वो भाई बहन है, तो आप बोलेंगे वो भाई बहन हो सकते हैं, तो आपकी बात मान ली जाएगी, लेकिन आप मोहर नहीं लगा सकते क्योंकि आपको पता कुछ है नहीं। तो पॉसिबिलिटी बोल सकते हैं पर कंफर्मेशन नहीं दे सकते। सम के आर वाई, के और वाई सामने से गलत है, डेफिनेट वाला कंक्लूजन है। अगर इसके साथ पॉसिबिलिटी लिखा होता तो हम सही करते, पर ये कंफर्मेशन दे रहा है, कहाँ कंफर्म है? के का कुछ हिस्सा वाई कंफर्म है क्या? नहीं है, तो गलत। तो ओनली फर्स्ट हो जाएगा, राइट आंसर ऑप्शन नंबर टू होना चाहिए, करेक्ट। अब आते हैं अगले question. Eight people A B C D E F G and H are of different weight but not necessarily in the same order. C is heavier than H, who is lighter than F. C किससे हैवी है? H से।
जो कि यानी एच के लिए बोला गया, एच एफ से छोटा है, तो एफ यहां पे भी संभव है और संभावना है एफ कहीं यहां पे हो, ठीक है। तो C is heavier than H who is lighter than F. आठ जन हैं, only two people are heavier than G. G से केवल दो लोग हैवी हैं, यानी जी के आगे केवल दो पोजीशन रहेंगी, बाकी अब ये तीन हो गए, बाकी पांच, इसका मतलब जी के पीछे होने चाहिए। यहां से शुरुआत करनी चाहिए, ठीक है। तो कह रहे A and B are heavier than E. A और बी किससे हैवी है? ए एंड बी ई से हैवी है, ई के आगे आएंगे। Only two people are heavier than G. D is lightest person, D सबसे हल्का व्यक्ति है, तो डी को आप यहां पे व्यक्त करो, correct. D is the lightest person. H is lighter than only four people. H केवल चार लोगों से हल्का है, यानी एच के आगे चार लोग आने चाहिए, एक दो तीन चार, एच यहां पे होगा। अब एच के पहले किसको होना जरूरी है? सी का होना जरूरी है, तो सी यहां पे भी पॉसिबल है, यहां पे, और सी और एफ इन तीन स्थान पे कंफर्म में आएंगे, आगे उसको देखेंगे आप। Minimum three people are heavier than A and B. A और बी से कम से कम तीन लोग हैवी हैं। अब देखो ए और बी से तीन लोग कम से कम हैवी होने का मतलब इसके आगे ए और बी को नहीं रख सकते, ए और बी को आपको यहीं रखना पड़ेगा, और उसमें आपको ई को भी ध्यान रखना है। ई के आगे ए और बी है, यानी ई भी इसी जगहों पे आएगा, तो ये तीन लोग पक्की बात है इसी जगहों पे आएंगे। क्या कहा है वापस देखिएगा, A and minimum three people are heavier than A and B. A और बी से कम से कम तीन लोग हैवी होने चाहिए। तो यहां आप लिख लो ए ऑब्लिक बी और यहां लिख लो बी ऑब्लिक ए, और इन दोनों को ई से हैवी होना है तो ई को आप यहां पे रखोगे, करेक्ट है। ये वाली लाइन जिसमें बोला गया था H is heavier than, sorry C is heavier than H, H से हैवी कौन है? सी है, तो सी पक्का यहां पे होगा और एफ यहां पे हो सकता है। इन दोनों में संभावना ये है सी यहां पे हो जाए, एफ इस जगह पे हो जाए, ये दोनों इस तरीके से होता है। अब वापस इसको एक बार पढ़िएगा और देखिए क्या स्थिति है कोई किसी और की। C is heavier than H, C H से हैवी है, एच से यहां रखोगे सी को या यहां रखोगे हैवी आएगा। Who is lighter than F, यानी एच के लिए बोला एच एफ से छोटा है, यहां रखो या यहां रखो एफ छोटा ही, एफ से छोटा ही आएगा। A and B are heavier than E, A और बी जो है वो ए और बी ई से हैवी है, ई का फिक्स हो गया। Only two people are heavier than G, G से केवल दो लोग हैवी हैं, वैसा ही बनाया हमने।
D is lightest person, सबसे आखिर में डी को प्लेस किया। H is lighter than only four people, H केवल चार लोगों से हल्का है, यानी चार लोग इसके इससे हैवी है, ठीक है। Minimum three people are heavier than A and B, A और बी से तीन लोग हैवी होने चाहिए कम से कम, तो ए एंड बी, ठीक है, कम से कम तीन लोग, तो ए और बी को आप आगे के तीन स्थान छोड़ के पीछे कहीं पे भी रख सकते हैं। इस तरीके की व्यवस्था बनेगी जिसमें पॉसिबिलिटी भी आपके सामने है। यहाँ पे एफ और सी की पॉसिबिलिटी है और यहाँ पे ए और बी, और क्वेश्चन भी आपको इसी तरीके से फिर मिलने चाहिए। चलो आ जाओ, हु इज हैवीएस्ट, तो आप बोलेंगे या तो सी होना चाहिए या फिर एफ होना चाहिए, can not be determined, fifth option आपका राइट आंसर बनेगा। दो दो मिल रहा था। If the weight of H is 76 KG and the second heaviest person is 81 KG, H का 76, सेकंड वाले का 81, तो जी का बताना है। सेकंड वाले का 81 यानी इसका 81 बोलना है और एच का 76 बोलना है। जी का पूछ रहे हैं तो जी का 76 और 81 के बीच का होना चाहिए, तो 76 और 81, 76 से ज्यादा 81 से कम, एक ही विकल्प है 80, तो राइट आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर टू बनेगा। How many people are heavier than D, D से डी बिल्कुल आखिरी में आया था देखो, तो डी के आगे कितने लोग आएंगे, सेवन, सात लोग उससे हैवी हो जाएंगे, तो इसका राइट आंसर बनेगा क्या, more than five, option one is to be the correct answer. Next question पे आ जाओ। अब ये क्वेश्चन आपके सीरीज से, संख्या श्रृंखला से रिलेटेड होते हैं, तो तीन तीन डिजिट के क्लस्टर्स दिए गए हैं नंबर्स के, ठीक है। इफ वन इज सबट्रैक्टेड, पहला सवाल ध्यान से पढ़िए और खुद बनाने की कोशिश करिए। कह रहा है यदि एक सबट्रैक्ट किया जाए from the last digit of the each number, हर एक संख्या के आखिरी डिजिट से एक कम कर दिया जाए, then how many numbers thus form will be divisible by five, कितने नंबर्स पांच से विभाजित होने वाले हो। क्या कह रहे हैं, last if one is subtracted from the last digit, एक सबट्रैक्ट करोगे तो यहाँ पे छह आएगा, और पांच से डिवाइड होने वाले में यूनिट डिजिट पे या तो जीरो होना चाहिए या पांच होना चाहिए, बात जानते ही होगे। बोलो, इतना दिमाग लगा लोगे तो और काम कम हो जाएगा। यहाँ सेवन आएगा तो ये दोनों तो नहीं होने वाले, यहाँ पे थ्री के पहले टू आएगा एक कम करने पर, यहाँ पे सेवन से एक कम करने पर सिक्स आएगा, यहाँ नाइन से एक करने करने पर एट, एट आएगा, और यहाँ से टू से एक करने पर वन आएगा। तो कोई भी संख्या, one is subtracted from last digit of each number, then how many numbers this form will be divisible by five, तो कोई भी डिविजिबल इसमें से नहीं मिल रहा है, क्योंकि यूनिट डिजिट सबका इसका छह आ रहा है, इसका सात होगा, इसका दो होगा, इसका छह होगा, इसका आठ होगा, इसका एक होगा, और यूनिट डिजिट पांच से डिविजिबल संख्याओं का या तो शून्य होना चाहिए या फिर पांच होना चाहिए। तो ऐसे में आपका क्या आंसर होना चाहिए, option five, none is the correct answer, correct. अगले प्रश्न पे आए, आप पहले चैलेंज उठाओ, मैं पढ़ रहा हूं उसको। After arranging all the digits in increasing order within the number, ठीक है, what is the sum of the third digit of highest number, and third digit of lowest number so form. खुद से करने की कोशिश करिए। After rearranging all the digits in increasing order, ये पहले से ही है इंक्रीजिंग ऑर्डर, 348 ये भी है, 345 यहाँ पे लिख दोगे, यहाँ पे 277 ऑलरेडी इंक्रीजिंग में, 449 ऑलरेडी है, यहाँ पे 229 225 इंक्रीजिंग ऑर्डर में, ठीक। अब ऐसे में what is the sum of third digit of highest number, सबसे बड़ी संख्या आपको कौन सी दिख रही है? 348 एक है, यहाँ पे 345 आ रहा है, 449 आ रहा है और ये 225। सबसे बड़ी संख्या 449, ऑफ कोर्स नया नई जो संख्या बनी है इसमें तो कोई परिवर्तन नहीं हुआ, इसमें कोई परिवर्तन नहीं हुआ, यहाँ परिवर्तन 345 हो गया, ये 277 एज इट इज रह गया। 449 सबसे बड़ी संख्या, क्योंकि अगला 522 दो सौ दो सौ पच्चीस में कन्वर्ट हो गया, तो 449 इसका थर्ड डिजिट क्या है? 9 है, ठीक है। तो sum of the third digit of highest number and third digit of the lowest number so form. सबसे छोटी संख्या इसमें से कौन सी? 228 है एक, ये तो सबसे छोटी होगी नहीं, ये सबसे छोटी होगी, 270 यहाँ पे दिख रहा है, 225 सबसे छोटी संख्या है, करेक्ट है, और ये 228 है, 225 सबसे छोटी संख्या है, इसका यूनिट डिजिट क्या है या थर्ड डिजिट क्या है? 5 है, तो आप 9 और 5 जोड़ोगे कितना आएगा? 14। आंसर क्या होना चाहिए? Option number 4, 14 is the right answer. बोलो आया समझ? Is it clear? चलो अगले प्रश्न पे आते हैं। Which of the following number will be placed at the end of the series when all the numbers changed to sum of their digits and then arranged in ascending order from left to right? क्या कह रहे हैं पहले पढ़ लो, क्योंकि इसमें रीडिंग बहुत जरूरी होता है, ध्यान से reading. Which one of the following number will be placed at the end of the series when the numbers are changed to sum of their digits and then arrange ascending order from right left to right. सबसे पहले इनके डिजिट जोड़ दो, 8 2 10 12 बनेगा, तो ये कितना होगा? 8 4 12 3 15 बनेगा, 5 4 9 3 12, 7 14 2 16, 9 8 4 4 8 9 17, 7 2 9। अब क्या कह रहे हैं? Which one of the following number will be placed at the end of the series when all the numbers are changed to sum of their digits? पहले चेंज कर लिया, and then arrange ascending order from left to right, बढ़ते हुए क्रम में, यानी सबसे बड़ा कौन सा आ रहा है? तो सबसे बड़ा इनमें से कौन सा 17 दिख रहा है, यानी ये वाला। क्या आंसर बनेगा? 449 किस ऑप्शन में दिया हुआ है? ऑप्शन 4 में दिया हुआ है। So that is the right answer. Next question देखो, what will be the result when the first digit of the third highest number, तीसरी सबसे बड़ी संख्या उसका first digit is multiplied by the third digit of second lowest number, दूसरी सबसे छोटी संख्या का second digit, sorry third digit. तो पढ़िए, बनाइए इसको। चलो मैं बताता हूं, तब तक आप लोग बनाइएगा, आंसर बताइएगा जरूर कमेंट बॉक्स में। What will be the result when the first digit of the third highest, highest आपका कौन सा हो गया, ये सेकंड हाईएस्ट आपका ये, थर्ड हाईएस्ट ये है। इस संख्या का फर्स्ट डिजिट है चार, okay, multiplied by third digit of second lowest number. Lowest number कौन सा बन, ये देख रहे हैं, सेकंड लोएस्ट नंबर ये है, और इसका कौन कौन सा डिजिट, थर्ड डिजिट सात है। दोनों को मल्टीप्लाई करने पर कितना आएगा, 28 आएगा। और किस ऑप्शन में दिया हुआ है, फोर्थ ऑप्शन में। राइट आंसर क्या हो गया, 28, option number four is the correct one. आ जाए अगले सवाल पे, चलो भाई। If all the digits are arranged in decreasing descending order within the number, संख्या के अंदर ही सभी डिजिट्स को डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज किए, which of the following are the greatest and lowest number respectively. इसमें दिमाग लगा सकते हैं, और क्या दिमाग लगा सकते हैं उसके बारे में बात करें। पहले आप इसको स्वयं से हल करने की कोशिश करिए। चलो भाई, if all the digits are arranged in descending order within the number, which of the following are greatest and lowest number respectively? देखो डिजिट्स को अरेंज करना है डिसेंडिंग ऑर्डर में। डिसेंडिंग मतलब सबसे बड़ा सैकड़े के स्थान पे, भाई सबसे बड़ा अंक, जैसे मान लो ये, इसकी सबसे बड़ी, सबसे बड़ा अंक है आठ, वो सैकड़े के स्थान पे, ठीक है। तो which of the following will be the greatest and lowest number. तो ग्रेटेस्ट नंबर तो एकदम कंफर्म सामने से दिख रहा है। जिस संख्या में कोई भी अंक सबसे बड़ा हो, किस संख्या में सबसे बड़ा अंक मिल रहा है, आप बोलोगे ये इसमें, यानी इसको जब आप अरेंज करोगे तो ये 900 से स्टार्ट होगा, सबसे बड़ी, भाई डिसेंडिंग ऑर्डर में करना है तो डिसेंडिंग ऑर्डर में 944 लिखा जाएगा, यानी 944 सबसे बड़ी संख्या, पक्की बात यही होगी, ठीक। एक तो ये होने वाला है, ठीक है, फोर फोर नाइन, करेक्ट। ये कौन सा हो गया, greatest and lowest number respectively. Lowest number आपको देखना है, सबसे छोटी संख्या, सबसे छोटी संख्या मतलब जिसका यूनिट डिजिट सबसे छोटा हो। आप इसमें देखो यूनिट डिजिट क्या है, सबसे पांच है, इसका सबसे बड़ा सिंगल डिजिट सात है, इसमें सबसे बड़ा सिंगल डिजिट आठ है, इसमें भी आठ है और इसमें क्या है, पांच है, ठीक। तो ये किससे स्टार्ट होगा, 522 लिखा जाएगा इसको एज इट इज, और ये 543 एज इट इज लिखा, तो सबसे छोटी 522 ही होगी, पक्की बात है। तो 522 सबसे छोटी होगी और चार सौ उनचास सबसे बड़ी। अब किस रिस्पेक्ट में लिखना है, which of the following are greatest and lowest number. सबसे बड़ी संख्या चार सौ उनचास और लोवेस्ट संख्या कौन सा होना चाहिए, 522। ये उत्तर मैं नहीं मार्क करूंगा, क्यों? क्योंकि इसमें चार सौ उनचास रिस्पेक्टिवली बोला गया, तो सबसे पहले बड़ी बड़े वाले को लिखना चाहिए फिर छोटे वाले। हमें आंसर क्या मार्क करना है, ऑप्शन नंबर फाइव को आंसर के रूप में मार्क करना चाहिए, करेक्ट। अगला प्रश्न देखो, चलो कुछ इनइक्वालिटी के सवाल है। पहले में हमें कंपेयर करना है, आप लोग देखो इसको स्वयं से आंसर करने की कोशिश करो, फिर मैं इसको एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है। पहला सवाल बी और एम का कंपैरिजन है, देखो बहुत कम समय लेना चाहिए इसमें, पांच दस सेकंड बहुत ज्यादा होता है। बी एम का कंपैरिजन है, तो बी यहाँ पे है, एम इस जगह पे, बी से हम जाएंगे ई पे और ई से एम, यही रास्ता है। पहली चीज देखी जाती है सिंबल्स का क्रम, क्योंकि अगर उल्टा हो गया तो कंक्लूजन नहीं आएगा, और यहां पे उल्टा हो गया भाई, ये देखो दो सिंबल बी और एम के बीच में ही है ये सब, तो कंक्लूड नहीं कर पाएंगे, गलत हो गया। फिर सी और एम का कंपैरिजन, सी सेम बात यहां पे भी है, सी और एम देखेंगे तो फिर से उल्टा साइन हो गया, ये भी गलत हो गया। तो neither first nor conclusion second follows, यानी ऑप्शन नंबर फोर आपका सही उत्तर होना चाहिए। आते हैं अगले प्रश्न, ये रहा जी और बी का कंपैरिजन तो सामने से दिख रहा है भाई, तुरंत आंसर कर दो, इससे आसान सवाल और क्या हो सकता है। इनइक्वालिटी में इस, इससे नीट एंड क्लीन सिंपल सवाल कुछ और नहीं होगा। जी बी सभी एक तरफ है सिंबल, पहले सिंबल का क्रम देखो, क्या कोई सिंगल साइन है? सिंगल कौन सा होता है, लेस और ग्रेटर सिंगल साइन कहलाते हैं, क्योंकि इसमें एक ही बात लिखी है, छोटा या फिर बड़े वाले में बड़ा। ग्रेटर इक्वल जैसे वो दो साइन रखता है, या तो बड़ा बराबर, लेस इक्वल में या तो छोटा या बराबर। तो सिंगल साइन है तो कंक्लूजन में सिंगल आएगा, ये सिंगल जी को बड़ा बता रहा है, वही दिया हुआ सही है। फिर जी और एल सामने से लिखा हुआ है, G is greater than L, ये भी सही है। बोथ कंक्लूजन यानी ऑप्शन फाइव आपका करेक्ट आंसर होना चाहिए, बराबर। अगले प्रश्न पे आते हैं, ये रहा। इस क्वेश्चन को ध्यान से देखो, फिर से बहुत सिंपल है, स्वयं से आंसर करने की कोशिश करिए, फिर हमारा एक्सप्लेनेशन देख लीजिएगा, करेक्ट है। चले चलो, सी और आई का कंपैरिजन है, देखो यहाँ एक सिंगल साइन है और ये सिंगल साइन सी की तरफ खुला हुआ है, यानी ये सी को बड़ा बता रहा है, सही है, वही लिखा हुआ है, सही हो गया। टी और सी का कंपैरिजन, इनके मध्य आए तो यहां देखा उल्टे साइन हो गए। उल्टा साइन मतलब तीन संभावना, बड़ा भी हो सकता है, छोटा भी हो सकता है और बराबर भी हो सकता है। बड़ा, छोटा और बराबर तीनों हो सकते हैं। तीनों बातें यहां कंक्लूजन में तो लिखी नहीं जा सकती, गलत हो गया। अगर एक कंक्लूजन यही लिखा होता टी लेस इक्वल सी, तो हम क्या करते, ईदर लगा देते इनके मध्य, है ना, क्योंकि ऐसे में हमारे तीनों साइन, टी बड़ा एक बार, एक बार टी छोटा और बराबर, तीनों चीजें आ रही है। खैर यहाँ पे हमारा राइट आंसर क्या होना चाहिए, केवल पहला कंक्लूजन सही, ऑप्शन वन करेक्ट आंसर बनना चाहिए। अगले प्रश्न पे आ जाए, ये रहा, पी और एस का कंपैरिजन है पहले में और दूसरे में क्यू और ओ का कंपैरिजन। पी से एस, क्यू से ओ। पी से एस देखो तो सभी सिंबल एक तरफ है और एक सिंगल, कम से कम एक सिंगल साइन जरूर है। ये सिंगल साइन पी को बड़ा बता रहा है, वही दे रखा है, कंक्लूजन सही हो गया। फिर क्यू और ओ का कंपैरिजन देखिए, सारे साइन एक ही तरफ है और एक सिंगल साइन इनके बीच में रखा हुआ है। ये सिंगल साइन क्यू को बड़ा बता रहा है, वही दे रखा है, कंक्लूजन यहां पे भी सही है। तो क्या आंसर होना चाहिए इसके लिए, बोथ, यानी फिफ्थ ऑप्शन आपका राइट आंसर बनेगा। Conclusion number one as well as conclusion number two both are correct, बराबर है। अगले प्रश्न पे आते हैं, ये रहा एच और एन, दूसरे में एच और एम का कंपैरिजन है, ठीक। एच एन, एच यहां पर, एन इस जगह पे, सारे साइन एक तरफ है और इनके बीच में सिंगल साइन भी है भाई, तो बनना चाहिए क्या, एच ग्रेटर देन एन। ये बराबर कहां से लिख रहा है, गलत हो गया। दूसरा देखो एच और एम का कंपैरिजन, यहां से यहां पे भी सारे साइन एक तरफ है और एक सिंगल साइन रखा भी हुआ है। ये सिंगल साइन एच की तरफ खुला हुआ है, वही दिया हुआ है, कंक्लूजन सही हो गया, केवल सेकंड सही हो गया, राइट आंसर ऑप्शन नंबर टू होना चाहिए। क्लियर। अगले प्रश्न पे आते हैं। अब ये सवाल एक ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन है, ठीक है, अच्छा सवाल बोलेंगे। In a family of six person Z M H K N and T, there are three males and three females, there two married couples, two person are unmarried, each of them reading a book of different number of pages. कितना, 207, 263, 202, 200, 123, 119 और फिर लिखा 209। जरूरी नहीं है कि इसी क्रम में हो। N who read the book of 207 pages, वो क्या है, is mother in law of M.
M की मदर इन लॉ है। Who is wife of H, M के लिए बोला गया एच की वाइफ है। K is father of T and he does not read the book of 119 page and 123 page. Z read the book of 209 page and she is the sister of T. Who reads books of 263 page? H does not read the book of 119 page. छह लोग हैं परिवार में, ठीक है। थ्री मेल्स, तीन पुरुष हैं, तीन महिला हैं और दो विवाहित जोड़े हैं और दो अनमैरिड हैं, ठीक। ये सभी शर्तें आपको ध्यान में रखनी पड़ेंगी और फिर क्वेश्चन को बनाएंगे, ठीक। आप इसको एक अटेम्प्ट दीजिए, फिर मैं आपके सामने बनाता हूं, थोड़ा सा समय ले लीजिए, ओके। चलो भाई, आप हमसे आगे हो जाएं इसलिए मैं चाहता हूं कि आप बनाते रहें। चलो बनाते। पहला क्या कह रहे हैं, यहां से हम लाइन पिक करेंगे। N who reads the book of 207 page, N 207 page की किताब पढ़ रहा है। Is mother in law of M, N जो है किसकी मदर इन लॉ है, एम की, यानी एम का विवाह एन के किसी बच्चे, अब वो पुरुष भी हो सकता है महिला भी हो सकता है, उससे हुआ है। Who is wife of H, M H की वाइफ है, इसका मतलब एच पक्का बेटा है किसका, एन का, तभी एन मदर इन लॉ बनेंगी, बराबर। इतना तो सबको स्पष्ट हो गया होगा, ठीक। तो the mother in law of M who is wife of H, K is father of T, K किसके पिता हैं, टी के पिता हैं, यहां बना लेते हैं। K is father of T and he does not read the book of 119 और 123, 119 और 123 का टी नहीं पढ़ेगा, ठीक है। Z read the book of 209 pages and she is sister of T. T की सिस्टर कौन है, Z, और कितने की बुक पढ़ रहे हैं, 209 पेज। तो कह रहे Z read the book of.
209 pages and she sister of T who read the books of 263 page. T कितना पढ़ रहा है? 263 पेज का book. H does not read the book of 119 page. अब आप सोच रहे होगे इनको हम कहां लेके चले जाएं। दो मैरिड कपल पूरे करने हैं, एक पूरा हो गया, दूसरा आपका यहीं पूरा हो सकता है। और ये निश्चित रूप से के पुरुष भी हैं और यहां वैकेंसी दिख रही है। एन एक महिला है, इनका विवाह के पुरुष के साथ हो सकता है। इनका एक बच्चा एच है, हो सकता है एक बच्चा यहाँ पे जेड हो 209, और एक बच्चा इनका टी हो जो कि 263 पेज की बुक पढ़ता है। ऐसे तो चार ये, दो ये, छह, दो विवाहित जोड़े हो गए और इसमें तीन मेल और तीन फीमेल के बारे में बताया गया है। दो मेल का तो पता है और दो फीमेल का पता है। टी और जेड में एक मेल एक और एक फीमेल हो बनेगा, वो देख लेते हैं कहीं से क्लियर हो रहा है। तो T who reads the book of 260, H does not read the book of 119 page. चलो वापस सारी लाइनों को पढ़िए। N who read the book of 207 page is the mother in law of M, M की मदर इन लॉ है, M फीमेल बनेगी, who is wife of H, ठीक है, H मेल बन गया। K is father of T, K किसके फादर है? T के, and he does not read the book of 119 page and 123। K 119 और 123 वाला पढ़ नहीं रहे, ठीक है, तो बचा कौन सा? एक दो तीन तो ये निकल गए, दो ये निकल गए, पांच निकल गए, तो दो सौ तिरसठ, दो सौ नौ, दो सौ सात, बचा कौन सा? 123 निकल ही गया, 202 बच रहा है। कितना बच रहा है? 202, यानी के कौन सा? 202 बुक पढ़ेगा, 202 पेज वाली बुक पढ़ेगा, ठीक। फिर देखो अगला, इसके आगे की लाइन अब देखते हैं। फिर आगे कह रहे हैं Z read the book of 209 page, Z के लिए 209 पेज का, and she is sister of T, Z female है, तीन महिला का जिक्र हो रहा है तो टी इसका मतलब पुरुष होगा। तो Z read 2909 pages and she is sister of T, वो टी की सिस्टर है। Who reads the book of 263 pages, T 263, H does not read the book of 119, तो 119 वाला H नहीं पढ़ेगा तो 119 वाला M पढ़ेगा और फिर 123 वाला H पढ़ेगा। बन गया, करेक्ट। अब हम आते हैं इससे रिलेटेड क्वेश्चंस को खंगालेंगे। पहला सवाल मैं आपके सामने लगा रहा हूं, ये कह रहा है, ये देखो, ये 20वां सवाल है, ध्यान रखना। Who among the following read the book of 119 page, 119 page वाला M पढ़ रहा है ना, तो right answer option four M, correct. अगला देखो, how T related to N, T N का क्या लग रहा है?
टी एन का क्या लग रहा है? तो एन का बेटा लग रहा है, टी का जेंडर भी क्लियर है, तो क्या हो जाएगा option number two, it is son. आ जाओ अगले पे, how many sons does K have? K के कितने बेटे हैं? के के बेटों की संख्या कितनी है? तो के के बेटे अगर देखें तो एक बेटा टी है और एक बेटा एच है, यानी दो बेटे हैं के के, तो टू सन्स हो जाएगा। ऑप्शन नंबर वन आपका करेक्ट आंसर बनेगा। आगे आ जाओ, which of the following combination of the book pages and the person is correct? K 207, Z 209, H 202, K 207, Z 209, K 207 नहीं है, Z 209 directly लिखा हुआ था, Z 209। H का देखो 202, H क्या 202 पढ़ रहा है? नहीं, 123 पढ़ रहा है। फिर M 263 लिखा हुआ है, M का 119 है, तो हालांकि ये डायरेक्टली इसमें लिख रखा था, ये इंफॉर्मेशन Z का मिल रहा था। अगला सवाल देखते हैं, how M related to Z, M Z का क्या लग रहा है? तो M जो है Z का, Z के भाई की पत्नी यानी सिस्टर इन लॉ, तो क्या बनेगा? सिस्टर इन लॉ, यानी थर्ड ऑप्शन आपका राइट आंसर बनना चाहिए, करेक्ट। अब आइए आखिरी सवाल पे, if it is possible to, to make only one meaningful English word with the second यानी E, third यानी L, okay, sixth H and seventh यानी O, okay, इससे बनने वाला meaningful word, which of the following will be the third letter of that word? कोई अगर बनता है तो उसका third letter, third letter of that word from the left. If no such word made, give X as the answer, and if one more or such word can be formed, Y as the answer. क्या आंसर होना चाहिए? तो एक तो आपका वर्ड दिख रहा होगा आपको, करेक्ट, इसके अलावा कुछ और किसी को मिले तो बताना। Third letter from the left is the answer, यानी option number two is to be the correct answer. तो ये तो रहा आज का speed test हमारा। एक दो बातें और आपसे करनी है, वो क्या है, जितने लोग देख रहे हैं हर किसी को मैं रिक्वेस्ट करूंगा mock test जरूर दीजिए, और थोड़ा सा मैं यहाँ पे mock test की एनालिसिस को लेकर बात करने वाला हूँ, ठीक। यानी speed test आप देते हैं, speed test तो पहली बात कि एक दिन में मिनिमम एक speed test आपको देनी ही देनी है, आप उसको नहीं अवॉइड कर सकते। थ्रू आउट द डे एक speed test कंपलसरी है देना, ठीक। अगर वाकई में आप सिलेक्शन चाहते हैं, और मैं आपको बताऊं कि जितने बच्चे सेलेक्ट हुए हैं, आप इतिहास उठा के देख लो, सबसे पूछोगे एक ही जवाब मिलेगा, speed test, वही मैटर करता है, मतलब की है सिलेक्शन का मेन की वही है। तो ये बहुत जरूरी चीज है। पूरे दिन में आप क्लास मिस कर सकते हो, यानी कर सकते हो इन द सेंस कि किसी ऐसी सिचुएशन में जिसमें आप क्लास ना ले पाओ, चलो ठीक है चलेगा, आप क्लास नहीं ले पाओ चलेगा, आप जो है किसी टॉपिक की सब्जेक्ट की पढ़ाई ना कर पाओ चलेगा, लेकिन speed test ना दो ये नहीं चल पाएगा। नियम बनाइए ऐसा कि कुछ भी हो कोई पढ़ाई नहीं होगी, लेकिन एसटी जरूर देना, ठीक है। तो पहले ये बहुत जरूरी चीज है। फिर आता है बात कि आपने आज मान लीजिए एक speed test दिया एस टी वन, पहले तो आप एक बुक बनाइए जिसमें आपको हर speed test का कुछ मोटा मोटा रफ लिखना होगा, वो क्या करना होगा वो बताएंगे। एस टी आपने दिया, कुछ क्वेश्चंस आपके सही हुए, कुछ क्वेश्चन हुए गलत, ठीक, ऐसा ही हुआ होगा। जो क्वेश्चन गलत हुआ है उसको आपको क्या देना है, री अटेम्प्ट। आप री अटेम्प्ट के बाद कुछ क्वेश्चन आपके पुनः सही हो जाएंगे और कुछ वापस फिर भी गलत रहेंगे। तो जो सही हो गए इसका मतलब ये देखने की जरूरत है क्या ऐसी गलती करी थी पहली बार में गलत, क्या हमने सही से पढ़ा नहीं था, दिमाग उस समय नहीं चला था, क्या कारण हो सकता, उस पर अगर कुछ कर सकते हैं तो जरूर करिए। जो गलत हो गया उसको आपको देखना होगा कि ये क्यों गलत हुआ, दूसरी बार भी गलत हुआ इसका मतलब बेसिक प्रॉब्लम है कहीं, और फिर आप उसके कॉन्सेप्ट को देखिए जरूर, कहीं ना कहीं कॉन्सेप्चुअल एरर है, ठीक। जो छोड़ दिए क्वेश्चन आपने उनको भी रीअटेम्प्ट आपको देना है, अटेम्प्ट जरूर देना है कि क्यों छोड़ा आपने, क्यों डर लग रहा था, उनको भी देना है। तो ये तरीका है। फिर इसके बाद जो क्वेश्चन आपके सही हुए इनकी एनालिसिस करनी है कि इसमें आपको समय कितना लग रहा है, बाकी लोग ने कितना समय लिया, आप कितना समय ले रहे हो, कहीं ऐसा तो नहीं कि आप बहुत ज्यादा समय ले रहे हो। तो उस स्थिति को आपको जरूर ऑब्जर्व करना पड़ेगा, यानी आपको समय पे काम करना पड़ेगा, ठीक है। रीअटेम्प्ट के बाद आप ये देखिए जो सही हुए हैं उसमें हम कुछ एक्स्ट्रा टाइम तो नहीं ले रहे, और अगर ले रहे हैं तो प्रॉब्लम है, ठीक, उसको करेक्ट करिए। दूसरा, आपको एक रजिस्टर बनाना है, और देखो जिसमें ज्यादा समय लग रहा है, अगर कोई भाई 28 सेकंड में कोई क्वेश्चन कर रहा है और आपने उसको 60 सेकंड दिए हैं, इसका मतलब 28 सेकंड में पॉसिबल तो है, तभी किसी ने किया है। और वो क्या तरीका है जिसकी वजह से, तो इसका दो तरीका है। एक तो उसी टाइप के क्वेश्चन एक साथ बैठ के 40-50 क्वेश्चन सॉल्व कर लीजिए, आपकी स्पीड डिफॉल्ट बढ़ जाएगी। दूसरा तरीका होता है कोई ट्रिक, शॉर्ट ट्रिक, कुछ भी ऐसा हो जो आप नहीं जानते हैं, जरूर जानने का प्रयास करिए। फिर एक रजिस्टर मेंटेन करेंगे जिसमें आपको कॉलम बनाने हैं, आप मॉक नंबर लिखोगे या ST NO लिखोगे, कितने आपने अटेम्प्ट आपका क्या रहा है और आपके सही कितने रहे, सब्जेक्टिव लिख लें तो बहुत अच्छा है। फिर यहाँ पे रिमार्क्स के लिए जगह छोड़नी है। रिमार्क्स का क्या मतलब हुआ, जैसे आपने एनालिसिस किया, आपको पता चला कि इनइक्वलिटी मैथ्स की जो है उसमें आपको प्रॉब्लम हो रही है, तो रिमार्क्स में लिखिए कि ये प्रॉब्लम हो रही है और उस पर काम करना है। और हर दिन आप देखेंगे speed test के जरिए आप अपने आप को इंप्रूव कर रहे होंगे बाय द डे। दूसरा मौका किसी को नहीं मिलता लाइफ में, ये बात समझिएगा। दूसरे मौके का मतलब ये हुआ, एक बार समय निकलने के बाद फिर वो समय में वापस नहीं आ पाएंगे। अभी आपके पास समय है, आप बहुत कुछ कर सकते हैं, तो इस समय का प्रॉपर इस्तेमाल करिए, अच्छे से उपयोग करिए और तबीयत से लग जाइए, क्योंकि अब जो हार का बर्डन है वो सबके बस का नहीं है कि वो हैंडल कर सके, समझ रहे ना। तो इसलिए बहुत जरूरी है बच्चे, एक अटेम्प्ट दीजिए कोई फुल जो है वो अप्रोच के साथ, कहीं हाफ हार्टेड अटेम्प्ट्स कभी मैटर नहीं करते, उसका वैल्यू जीरो है। तो अगर आप किसी एग्जाम को अटेम्प्ट कर रहे हो तो फुल अटेम्प्ट दीजिए। फुल अटेम्प्ट का मतलब पूरे ताकत के साथ आप उसको प्रयास करिए। बात आई समझ में? पूरी ताकत के साथ, अधूरा ताकत आप कभी भी इस्तेमाल नहीं कर सकते, करेक्ट है। Half hearted attempt waste attempt होता है। तो अगर करना ही है तो तबीयत से करिए, नहीं तो मत करिए। तो आज के लिए बस इतना ही है। That's it for the day. Thank you so much everyone. आज, आज हमारी क्लास यहीं पे खत्म होती है। फिर अगले speed test, अगले mock test के डिस्कशन में हम लोग मुलाकात करेंगे। और जैसा मैंने आपको बोला कि आप जो है अपने speed test को पे काम कीजिए, जो भी कहीं क्वेश्चन मिलता है, जैसे आ, कुछ कुछ टॉपिक्स ऐसे होते हैं लोग अवॉइड करते हैं, उसको तो और दौड़ दौड़ के पकड़ पकड़ के, जैसे Reasoning में पजल की बात करें तो बहुत सारे लोग सोचते हैं पजल नहीं करेंगे, चलो छोड़ो रहने दो जाने दो, पकड़ पकड़ के करिए उसको, जहां पे भी मिले उसको अटेम्प्ट करिए, ठीक है। तो चलिए बस आज के लिए इतना ही है। Thank you so much watching this video, thank you so much for connecting with us, all the best, bye bye and take care. खुश रहिए, ख्याल रखिए, मस्त रहिए, जम के पढ़िए, खूब सारा speed test और mock test दीजिए और ईश्वर करे आप जल्दी से सेलेक्ट हो जाइए। Thank you so much, bye bye and take care.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.